जय गुरु जी बच्चों लोग, जय गुरु जी, जय गुरु जी। तो मैंने बैक क्लास पढ़ाया था यूरिन कैसे बनते हैं, एक बार फिर से बता देते हैं। यूरिन बनने में तीन रोल होते हैं। एक किडनी का जो नेफ्रॉन है, किडनी कुछ नहीं होते, क्योंकि एक किडनी में हम लोग का दस, हम लोग में एक किडनी में दस लाख नेफ्रॉन होते हैं। और समझने की कोशिश करिएगा, वो नेफ्रॉन में तीन काम करता है तब पेशाब बनता है, यूरिन बनते हैं। पहले ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, मतलब जितने भी होते हैं पहले फिल्टर कर देता है, मतलब खून के प्लाज्मा में जितने भी केमिकल होते हैं वो सभी को पहले क्या करता है, छान देता है बॉमेन कैप्सूल में ग्लोमेरुलस। चूंकि एफरेंट रीनल आर्टरी का मोटाई ज्यादा होते हैं और इफरेंट का कम होते हैं, मतलब आता है खून ज्यादा और निकलता है कम, और खून कभी बंद नहीं होता, ब्लड कभी बंद नहीं होता, वो आते ही रहता ग्लोमेरुलस में, तो छना जाता है। अच्छा चीज भी छनाता है और उसके साथ बुरा चीज भी छनाता है। उसके बाद में क्या होता है, ट्यूबुलर सेक्रेशन। ट्यूबुलर सेक्रेशन में क्या होता है कि चुन चुन करके केमिकल को फिर से नेफ्रॉन से ब्लड में मिला लेता है। फिर तीसरे बार क्या होता है, देखता है अरे जो चीज को नहीं चुनना चाहते वो चीज भी आ गया पैसिवली ट्रांसफर के द्वारा, तो उसको फिर से अगेन क्या करता है कि ट्यूबुलर सेक्रेशन होते हैं। अब, अब ब्लड वेसल से <coughs> नेफ्रॉन में ट्यूबुल्स में आ जाएगा, डीसीटी में आ जाएगा। उसके परिणाम स्वरूप जो चीज बचेगा कलेक्टिंग डक्ट में, हर नेफ्रॉन से ऐसे ही आएगा, तो जो चीज बच गया वही हो गया यूरिन। छान दिया, चुन लिया, फिर निकाल दिया। उसके परिणाम स्वरूप जो भी चीज बच गया वही हो गया यूरिन। तो कल की क्लास में लोग यहां तक थे, और आज की क्लास में लोगों को पढ़ना है कि Function Of Tubules। चूंकि नेफ्रॉन में दो पार्ट होते हैं, एक होते हैं ग्लोमेरुलस जो बॉमेन कैप्सूल में होते हैं, और दूसरा होते हैं बॉडी Of Renal Tubules, उसको होते हैं ट्यूबुल्स। इसमें तीन पार्ट्स होते हैं, proximal convoluted tubules, loop of Henle and distal convoluted tubules. तो आज तीनों के कामों के बारे में हम लोग जानेंगे। नाउ तो अब चलते देखते हैं आज की क्लास के टॉपिक Function Of Tubules। गौर से सुनते रहिएगा, समझते रहिएगा। फंक्शन ट्यूबुल्स मतलब नेफ्रॉन में जो ट्यूबुल्स होते हैं उसका क्या क्या काम। तो पहला है proximal convoluted tubules. Proximal convoluted tubules मतलब बॉमेन कैप्सूल से जो नीचे ट्यूब आते हैं, जैसे कि ये बॉमेन कैप्सूल है, पिक्चर में देखिएगा, पिक्चर में ये बॉमेन कैप्सूल है। तो बॉमेन कैप्सूल के नीचे में जो ट्यूब होते हैं, पहला ट्यूब मोरा हुआ ट्यूब, और जैसे कि बॉमेन कैप्सूल है बना रहे यहाँ पर, यह बॉमेन कैप्सूल, और बॉमेन कैप्सूल के बाद में जो ट्यूब है, ये ट्यूब, इसी ट्यूब को यहां तक, यहां तक, उसके बाद लूप ऑफ हेनल स्टार्ट हो जाता है।
बस यहीं तक, यहीं तक रखो। तो यहां से लेके यहां तक कहते हैं PCT, proximal convoluted tubules. PCT means proximal convoluted tubules. अब इस ट्यूब का क्या क्या काम होते हैं वो समझेंगे हम लोग। तो पीसीटी लाइन जो होते हैं simple cuboidal brush border epithelium tissue से। कभी भी शरीर में कोई भी पार्ट्स हो वो लाइन रहेगा ना, लगा रहेगा एपिथेलियम टिश्यू से ही। एपिथेलियम टिश्यू एक ऐसा टिश्यू होते हैं जो लेयर बनाने का काम करता है, चाहे ब्लड वेसल्स का लेयर हो, चाहे नेफ्रॉन का लेयर हो, चाहे बॉडी का कोई भी पार्ट्स क्यों ना हो। तो पीसीटी लाइन रहता है सिंपल कुबाइडल, मतलब क्यूब की जैसे, उनका जो उसके अंदर में जो सेल होता है एपिथेलियम टिश्यू तो रहबे करेगा, लेकिन क्यूब लाइक सेल से ऐसे रहेगा, कुबाइडल सेल से लाइन रहता है, ब्रश जैसे पूरा लगा रहता है। कुछ increase the surface area for absorption, जो उसका एरिया हमेशा बढ़ा रहता है, क्योंकि क्यूबाइडल होगा तो क्यूब ज्यादा जगह लेगा, वो एरिया बढ़ा रहेगा ताकि एब्जॉर्प्शन ज्यादा से ज्यादा करे मटेरियल को। ऑल एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स, मतलब जितने भी आवश्यक जो, अ, पोषक तत्व है, न्यूट्रिएंट्स है, लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट इलेक्ट्रोलाइट्स मतलब न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं और वाटर जो होते हैं, अ, रीएब्जॉर्ब बाय दिस सेगमेंट। इसी सेगमेंट से मतलब कि इस यहां से खून की नली में चला जाएगा। सत्तर से अस्सी परसेंट इलेक्ट्रोलाइट्स मतलब न्यूट्रिएंट्स मतलब आयन सब, मिनरल सब और पानी सब, इससे खून की नली में चला जाएगा। खून की नली, खून की नली में चला जाएगा। उस नली को हम लोग कहते हैं peritubular blood capillaries. Peritubular blood capillary इस खून में चला जाएगा। यहाँ पिक्चर में देखिएगा तो ये, ये है, अ, पीसीटी। इसमें जो भी कुछ छान गया अल्ट्राफिल्ट्रेशन में, तो उसका सत्तर से अस्सी परसेंट ब्लड का मात्रा फिर से ब्लड में चला जाएगा, ट्यूब से फिर से ब्लड में चला जाएगा वाटर के साथ में, इस खून की नली में, ये खून की नली में चला जाएगा। उसके नाम लिखा हुआ पेरीट्यूबुलर ब्लड कैपिलरी में चला जाएगा। पिक्चर पर गौर करिएगा, हमेशा ऑलवेज पिक्चर पर गौर करेंगे। तो एक काम ये होगा इसका। दूसरा, PCT also maintain the pH, मतलब कभी भी ब्लड एसिड ना हो और ज्यादा बेसिड भी नहीं हो, अल्कलाइन भी नहीं हो, मतलब सेवन पॉइंट फोर तो सेवन पॉइंट फोर हो, तो उसको मेंटेन करता पीसीटी, मेंटेन करता आयनिक बैलेंस को लगता है बॉडी फ्लूइड, बॉडी फ्लूइड कहते हैं ब्लड में, इसलिए सिलेक्टिव सेक्रेशन होते हैं हाइड्रोजन आयन का, पोटासियम का, अमोनिया का, into the filtrate by the absorption of carbonic acid के रूप में, कार्बनिक एसिड के रूप में एब्जॉर्ब करते रहता है, फिल्टर जो होते रहता है उसको। तो इसका एक और काम हुआ। पहला काम हुआ, जितने भी चीज बाउमैन कैप्सूल ग्लोमेरुलस में, बाउमैन कैप्सूल में फिल्टर हुआ था, उन सब का सत्तर से अस्सी परसेंट, अ, जो न्यूट्रिएंट्स है, वाटर है, उसको रीअब्जॉर्ब हुआ पीसीटी में। दूसरा, आयनिक बैलेंस मेंटेन किया, मतलब कि, अ, ब्लड का जो पीएच मान होता है सेवन पॉइंट फोर, उसको मेंटेन किया।
उसको मेंटेन किया। तो ये दो काम मेन हुआ पीसीटी का, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल्स का दो काम मेन याद करिएगा, यही दो मेन काम हुआ। एक आयनिक बैलेंस किया, मतलब एसिड बेस का जो बैलेंस होता है वो बैलेंस किया, ब्लड में ज्यादा एसिड ना हो जाए ना ज्यादा बेस हो जाए, तो उसको बैलेंस किया पीसीटी, केमिकल ना ज्यादा चला जाए ना कम चला जाए रीएब्जॉर्प्शन के दौरान, सिलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन के दौरान। और दूसरा कि जो भी कुछ छनाया था उसका 70 से 80% को रीअब्जॉर्ब हो गया, मतलब ट्यूब से पीसीटी से खून जो लपटा था नली, उस नली में चला गया। तो ये हुआ पीसीटी का काम। दूसरा काम चलते अब लूप ऑफ हेनल, इसका बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है। लूप ऑफ हेनल मतलब जो लूप होता है किडनी का, जो नेफ्रॉन का जो ऐसे मुड़ा था यू की तरह, यू की तरह मुड़ा पार्ट उसको कहते हैं loop of Henle, loop of Henle, loop of Henle. और किसी में बड़ा रहेगा तो जक्स्टा ग्लोमेरुलर कहते हैं उसको, जक्स्टा ग्लोमेरुलर नेफ्रॉन कहते हैं उसको, या जक्स्टा नेफ्रॉन भी कहते हैं उसको। तो लूप ऑफ हेनल, उसको हेनल लूप भी कहते हैं, हेनल्स लूप भी कहते हैं। तो region play important role maintain the high osmolarity of the medullar, medullary intestinal fluid. अब मेडुलरी क्या होते हैं? तो किडनी में दो पार्ट होते हैं, बाहरी पार्ट को हम लोग कहते हैं कॉर्टेक्स, ये बाहरी पार्ट किडनी के बाहरी पार्ट हुआ कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स, और किडनी के अंदर वाला पार्ट कहते हैं मेडुला, मेडुला। कभी भी बायोलॉजी में कॉर्टेक्स मीन्स होता बाहरी पार्ट और मेडुला मतलब अंदर वाला पार्ट। कॉर्टेक्स मीन्स बाहरी पार्ट, मेडुला मतलब अंदर वाला। बायोलॉजी का ये टर्म है, ये टर्म। तो मेडुला में, में जितने भी ऑस्मो रेगुलेशन होता है, मतलब जल नियंत्रण, आयन का नियंत्रण, मतलब मिनरल्स का नियंत्रण और जल का नियंत्रण शरीर में जो होता है उसको तो ऑस्मो रेगुलेशन। और कभी भी हम लोग के बॉडी में ब्लड में भी जो, अ, आंत से भी ब्लड में जो, अ, पानी जाता है वो ऑस्मोसिस के द्वारा जाता है, ऑस्मोसिस के द्वारा जाता है, ऑस्मोसिस के द्वारा जाता है, ऑस्मोसिस के द्वारा जाता है। तो इसी पर लूप ऑफ हेनल क्या करता है, ऑस्मो, अ, ऑस्मोरेलिटी करता है मेडुला में, किडनी के मेडुला वाला पार्ट में जो फ्लूइड होगा उसमें। अब डिसेंडिंग लिम्स जो नीचे उतरते रहता है, जो लूप, अ, ब-, जो बॉमन कैप्सूल के नीचे रहेगा ट्यूबुल्स, उसका नाम पीसीटी। अब पीसीटी से नीचे जो यू के तरह रहे, यू की तरह रहेगा उसको तो लूप ऑफ हेनल। तो लूप ऑफ हेनल का जो नीचे का उतर का पार्ट होता है वो परमेबल होता है वाटर का, परमेबल होता है, सोचिए सीधी परमेबल होता है वाटर, उस रीजन से सीधे खून में पानी चला जाता है जो नीचे उतर रहा है, मतलब इसमें खून की नली, मान लीजिए ब्लड वेसल्स है, माना कि यह ब्लड वेसल्स, यह ब्लड वेसल्स, और सीधे ये नीचे उतर रहा पार्ट, इससे सीधे पानी ब्लड में चला जाता, परमेबल ही होते, परमेबल होते, सेमी परमेबल नहीं, यहाँ पर परमेबल, सीधे परमेबल, सीधे पानी चला जाएगा खून की नली में।
बट इम्परमेबल इलेक्ट्रोलाइट्स, लेकिन मिनरल्स नहीं जाएगा, पानी चला जाएगा। मतलब लूप ऑफ हेनल के निचुल का पार्ट से पानी सीधे निकलते हुए चला जाएगा ब्लड की नली में, लेकिन इलेक्ट्रोलाइट्स, इलेक्ट्रोलाइट्स जाना चाहेगा, मतलब मिनरल्स जाना चाहेगा, वो नहीं जा पाएगा। This concentrate the filter as the move is down on. इसीलिए अब वो पानी तो चला गया ब्लड में, पानी तो चला गया ब्लड में, लेकिन, लेकिन मिनरल्स तो ब्लड में नहीं गया, तो नीचे उतरेगा। ये पिक्चर हम देखिएगा, ये प्रेशर दिखा रहा कितना ऑस्मो, ऑस्मो, ऑस्मोरेगुलेटरी है पर केजी, मतलब पर केजी, अ, मतलब लीटर में, यानी यहाँ कहेंगे तो लीटर में यहाँ पर होगा, तो यहाँ पर केजी का दिया मिनरल्स के करने हैं, तो, तो एम ऑस्मो रेगुलेटरी है केजी में कितना होते, तो इसमें देखा 300 है, इसमें 500 है, इसमें 700 है, इसमें 900 है, इसमें 1100 है, इसमें 1200 है, इसमें 1100, फिर इसमें 700। तो ये दिखाता कि मात्रा कितना है पानी का नीचे वाला। तो जितना ज्यादा प्रेशर रहेगा पानी का, उतना खून में पानी जाते रहेगा, जाते रहेगा, जाते रहेगा। तो ये एक मात्रा था मटेरियल का। इसमें शोध दिखा रहा, इसमें पिक्चर में देखिएगा कि पानी निकल रहा है, यूरिया आ रहा है, खून से यूरिया आ रहा है ट्यूब में, पानी निकल रहा है। यहां पर देखिएगा कि पानी जा रहा है खून की नली में, यूरिया आ रहा है लूप ऑफ हेनल में। इसमें भी देखिएगा पानी आ रहा है ब्लड वेसल्स में, यूरिया जा रहा है खून की नली में। उसमें भी देखिएगा 900 में भी देखिएगा पानी आ रहा है खून की नली में, यूरिया जा रहा है लूप ऑफ हेनल में। 1100 में भी देखिएगा पानी आ रहा है ब्लड वेसल्स में, यूरिया जा रहा है लूप ऑफ हेनल में। 1200 में भी देखिएगा। तो यहां पर सुना, therefore as the concentrate of filter pass upward, अब ये ऊपर की ओर जाएगा। अब जैसे ही ऊपर की ओर जाएगा तो ऊपर वाला में असेंडिंग लूप में अब पानी नहीं, पानी हमेशा डिसेंडिंग में ही आ, नली से लूप ऑफ हेनल से ब्लड में जाएगा। ये बात याद करना, पानी हमेशा नेफ्रॉन का जो लूप ऑफ हेनल होता है तो उससे ब्लड वेसल में चला जाएगा, नीचे उतरता रहेगा तब पानी। अब ऊपर जो जाएगा इलेक्ट्रोलाइट्स, मतलब कि सोडियम, क्लोराइड्स, पोटासियम, कैल्शियम, जो भी कुछ आयंस है वो सब आयंस अब ऊपर जो चढ़ते रहेगा तब वो आयंस अब क्या होगा कि नेफ्रॉन से असेंडिंग लूप से खून की नली में जाएगा। तो इसीलिए अब यहां पर देखिएगा सोडियम क्लोराइड खून की नली में जा रहा है, सोडियम क्लोराइड खून की नली में, सोडियम क्लोराइड खून की नली में, सोडियम क्लोराइड खून की नली में, सोडियम क्लोराइड। तो ये असेंडिंग लूप, ये डिसेंडिंग लूप। और इसका देखना इंटरस्टिशियल ऑस्मोलैरिटी कितना है, मतलब प्रेशर कितना है, मतलब किडनी के, अ, नेफ्रॉन के, अम, के पार्ट में, मेडुला वाला पार्ट में, किडनी के मेडुला पार्ट में, नेफ्रॉन में, मतलब लूप ऑफ हेनल। क्योंकि लूप ऑफ हेनल हमेशा किडनी के मेडुला में ही जाते हैं। लूप ऑफ हेनल हमेशा किडनी के मेडुला में ही पाया जाता है। तो मेडुला में कितना प्रेशर है सो ऑस्मो रेगुलेशन का, तो जितना नीचे उतरता है उतना ऑस्मो रेगुलेशन फास्ट होता है।
मतलब ऑस्मोसिस, ऑस्मोरेगुलेशन ऑस्मोसिस मतलब जल का नियंत्रण, मतलब फिर से जल एक बार छना गया था बाउमैन कैप्सूल में, वो जल सब फिर से खून से जो छना गया था वो फिर से ब्लड में चला गया। तो नीचे उतरते हुए पार्ट में, आज जो ऊपर चढ़ेगा लूप ऑफ हेनल में, तो मिनरल सब अब ट्यूब से मतलब असेंडिंग लूप से, लूप ऑफ हेनल का असेंडिंग लूप से चला जाएगा खून की नली में मिनरल सब। तो ये दो बात याद रखिएगा, नीचे उतरते समय में नेफ्रॉन के लूप ऑफ हेनल का पार्ट के नीचे उतर का पार्ट का आ, वाटर चला जाएगा ब्लड में, और फिर यू टर्न लेते हुए ऊपर जाएगा तो मिनरल सब अब नेफ्रॉन से चला जाएगा ब्लड में। ये दो बात हमेशा याद रखिएगा। और गेट्स डायरेक्ट एक्टिव और पैसिव ट्रांसपोर्ट इलेक्ट्रोलाइट्स मेडुलरी फ्लूइड के द्वारा अंदर जाएगा, इसमें दोनों ट्रांसफर होगा, मतलब मिनरल सब, मिनरल सब का भी और वाटर कभी भी खून की नली में जाएगा तो पैसिव ट्रांसफर से, लेकिन मिनरल सब अब ब्लड वेसल्स में आएगा, किडनी के नेफ्रॉन के लूप ऑफ हेनल के असेंडिंग लूप में, असेंडिंग ऊपर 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 चढ़ते हुए रूप में, तो उसमें दोनों ट्रांसपोर्ट होगा, एक्टिव भी होगा पैसिव भी होगा। एक्टिव के लिए ऊर्जा लगेगा, पैसिव के लिए स्वतः अपने आप हो जाएगा। हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन पैसिव ट्रांसफर हो गया, और lower concentration to higher concentration हो गया एक्टिव ट्रांसपोर्ट। तो इतना बात आप लोग को लूप ऑफ हेनल के बारे में समझ आएगी। अब है डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल्स, इसका क्या काम होता है, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल्स का क्या काम होता है, डीसीटी, ये लास्ट पार्ट है, ये लास्ट पार्ट, क्योंकि ये पीसीटी था, इसका मेन काम था सत्तर से अस्सी परसेंट जो भी छाना था उसको एब्जॉर्ब करना, रीअब्जॉर्ब कर देना, बिल्कुल ब्लड में चला गया था। और इसका मेन काम है नीचे वाला पार्ट का वाटर को ब्लड में चला देना, और ये वाला पार्ट का काम है कि मिनरल्स को ब्लड में चला जाना। अब है डीसीटी का क्या काम, तो सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन कहते हैं sodium water takes place in this segment. इस सेगमेंट क्या था, सोडियम को और वाटर को क्या करेगा, रीअब्जॉर्प्शन करेगा दोबारा से, फिर से इसमें दोबारा से इस ट्यूब से आ जाएगा, फिर किसमें, ब्लड में आ जाएगा। अब डीसीटी मतलब distal convoluted tube capable the reabsorption of carbonic acid भी, सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन हाइड्रोजन आयन को भी करेगा, पोटेशियम को भी करेगा, है ना। उसके बाद में क्या करेगा, अमोनिया को भी करेगा, maintain the pH sodium potassium level blood में कर देगा। तो इसमें ही होता है वेयर रीअब्जॉर्प्शन करेगा सोडियम का, और उसमें कैल्शियम आयंस को हैंडल करेगा, मात्रा को बढ़ने नहीं देगा ब्लड में, और जो पोटेशियम का सिलेक्शन होगा वो वोल्टेज जो होगा पोटेशियम का वो डिपेंडेंट रहेगा वो बाकी मिनरल्स पर, केमिकल पर।
तो लूप ऑफ हेनले का मेन काम होता है सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन करेगा वो सोडियम एंड पोटासियम को, और बाकी चीज को क्या करेगा कि ट्यूबुलर सेक्रेशन कर देगा फालतू चीज को। आगे बढ़ते अब है कलेक्टिंग डक्ट। इससे, इससे हर एक नेफ्रॉन जुड़ा रहेगा, इस पार्ट से हर एक नेफ्रॉन जुड़ा रहेगा, क्योंकि हर नेफ्रॉन सब कलेक्टिंग डक्ट से जुड़ा रहेगा और उसी में यूरिन आता है हर नेफ्रॉन से, और तब फाइनली यूरेटर के द्वारा फाइनली किडनी से निकलता है और यूरेटर के द्वारा चला जाएगा ब्लाडर में, यूरेटर के द्वारा चला जाएगा ब्लाडर में, ब्लाडर में पेशाब की थैली में ब्लाडर में चला जाएगा। तो कलेक्टिंग डक्ट एक्सटर्नल होता है कॉर्टेक्स से निकल जाएगा मेडुला में, ये ऊपर से नीचे रहेगा। कॉर्टेक्स मतलब किडनी के ऊपर का पार्ट, किडनी के ऊपर का पार्ट कॉर्टेक्स है, कॉर्टेक्स से मेडुला तक में रहेगा ये ऊपर से नीचे को। Large amount of water could be reabsorb from this segment, मतलब प्रचुर मात्रा में, क्योंकि पानी का रीअब्जॉर्ब। अब सोचिए ना, एक दिन में 180 लीटर खून को, ब्लड को सर्कुलेट माने कि फिल्टर करता है, उसमें से मोस्ट तो वाटर ही होता है, और उसमें से बताए थे आप लोगों को केवल 1.5 लीटर केवल यूरिन बचता, बाकी सब वाटर को रीअब्जॉर्ब कर लेता। तो इस सेक्शन में भी रीअब्जॉर्ब करता पानी को। This, uh, segment allow the small amount of urea into the medullary intestine, keep the osmolarity. और यूरिया सबको थोड़ा बहुत क्या करेगा कि, कि अंदर से, सेल के अंदर से बाहर इसमें आएगा, मतलब इस ट्यूब में आएगा यूरिया सब, वो भी थोड़ा सा मात्रा में, स्मॉल अमाउंट में आ जाएगा यूरिया सब इसमें, सेल से इसमें आ जाएगा, ट्यूब में आ जाएगा। तो ये कलेक्टिंग डक्ट तो रीअब्जॉर्ब करेगा 5% सोडियम और वाटर को, बट रीअब्जॉर्ब करेगा मोर, बहुत ज्यादा रीअब्जॉर्ब करता है, इसका काम है रीअब्जॉर्ब करना। इफ दे आर ड्राई, अगर ये सूख जाएगा, किसी का ब्लड में पानी की कमी हो जाएगा, तो ADH release more absorption aquaporins in the collecting duct and reabsorb the more water. और किसी के शरीर में पानी की कमी हो गया तो पानी कमी कहाँ होगा, ब्लड में कमी होगा मेन, क्योंकि ब्लड के द्वारा सारे सेल में जाता पानी। तो उस समय एक हार्मोन निकलता है, उस हार्मोन का नाम है एडीएच, जिसका नाम है एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन। जैसे वो हार्मोन निकलेगा तो जो भी यूरिन में जो वाटर निकलने की कोशिश कर रहा है, कलेक्टिंग डक्ट में वाटर आ गया है, कलेक्टिंग डक्ट में यूरिन बन गया है, वाटर आ गया है, उस वाटर को फिर से रीअब्जॉर्ब करेगा, सेल अपने में मिला लेगा। वाओ, ताकि पानी शरीर में बचा रहे। इसीलिए गर्मी में यूरिन कम होता है, कम पेशाब बनता है या कम पेशाब लगता है, और ठंडा बहुत ज्यादा पेशाब लगता है, क्योंकि ठंडा में कूल रहता है तो पानी के लॉस कम होता है, तो जरूरत ज्यादा नहीं होता पानी का, और पानी पीवे करते हम लोग तो पेशाब इसलिए ज्यादा लगता है इसमें। सो तो एडीएच के द्वारा रीअब्जॉर्प्शन पानी का बहुत ज्यादा हो जाएगा, कलेक्टिंग डक्ट से सेल में चला जाएगा। एबल टू रीअब्जॉर्ब बाइकार्बोनेट, मतलब बाइकार्बोनेट जो सोडियम पोटासियम बाइकार्बोनेट होते हैं उसको भी करेगा, सो, सोडियम को भी और पोटासियम को भी, जो भी कुछ।
ओके, आगे प्रेजेंस ऑफ एल्डोस्टेरोन मोर, जो सोडियम क्लोराइड होते हैं, मोर सोडियम रीअब्जॉर्ब करेगा। एक हार्मोन और निकलेगा जिसका नाम है एल्डोस्टेरोन। मतलब इसका काम है कि जो शरीर का जो आवश्यक तत्व जो बाहर निकला था, कि पहले समझ गया था, सेल से समझ गया था, ब्लड समझ गया था कि मेरे लिए एक्स्ट्रा फालतू केमिकल है, लेकिन फिर बाद में पता चलता क्योंकि हार्मोन जैसे ही निकलेगा तो सिग्नल आ जाता, अरे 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 कहाँ बाहर निकलना रहो, ये काम की काम की। जैसे माने कि कभी कभी तुम लोग अपने घर से कबाड़ी फेंकने लगते हो, तो अगर बाय तुम नहीं अनजान हो, तुम अनजान हो और हर कबाड़ी को, हर कबाड़ी को मतलब फालतू चीज रखा हुआ है उसको फेंक रहे हो, और तुम्हारे घर का कोई बॉस है, सदस्य है, उसको मालूम है कि उस कबाड़ी का, आ, का इस सामान का बाद में भविष्य में यूज होगा, तो जैसे ही फेंकने लगोगे और बॉस आ जाएगा, गार्जियन आ जाएगा, अरे अरे अरे, अरे इसको कहाँ फेंक रहे हो, अरे रखो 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 रखो, ये बाद में काम देगा। तुम क्या कहोगे, नहीं नहीं कबाड़ी है फेंक देते हैं, नहीं नहीं नहीं, नहीं अभी मैं मत फेंको, बाद में काम देगा। तो वही है हार्मोन। जैसे हार्मोन निकलता है एडीएच और एल्डोस्टेरोन, तो जो भी मिनरल सब यूरिन में निकल रहा था और पानी सब निकल रहा था उसको भी होल्ड कर देता है। फिर रुको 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 रुको, फिर से करो, एब्जॉर्ब करो, सेल में मिलाओ, सेल में मिलाओ, ये जरूरत है, कहाँ यूरिन में बाहर निकाल लेते हो, बरोबर कहाँ के लेते नहीं समझा, ऐसे जान देता है। मतलब हार्मोन का काम। और हार्मोन निकालने कौन बात करता है, ब्रेन सिग्नल, न्यूरो हार्मोन, क्योंकि उसका मेन काम होता है नर्वस सिस्टम का, और उसी का पार्टनर है इंडोक्राइन सिस्टम, नर्वस सिस्टम का ही पार्टनर है इंडोक्राइन सिस्टम। तो इस तरह से बच्चे लोग तीनों डक्ट का काम हम लोग समझ चुके हैं अच्छी ढंग से। अब हम लोग समझेंगे mechanism of concentration of filtrate. अब कंसंट्रेशन होता पानी यूरिन में किस किस केमिकल का कितना कितना कंसंट्रेशन होगा और कैसे कैसे क्या क्या होता है, सोडियम कितना होगा, यूरिया कितना होगा, अमोनिया कितना होगा, कैसे कैसे होगा, तो उस सब के लिए नेक्स्ट क्लास में टॉपिक पढ़ा देंगे। तो बस आज यहीं तक। जय गुरु जी, जय गुरु जी, जय गुरु।